नमस्कार, आज का हमारा जो वीडियो है थोड़ा सा अलग टोपिक पे है और इस वीडियो को जो है हम लगभग 2-4 दिन से प्लान कर रहे थे कि बनाया ना बनाया हो सकता है कि कोई नया अपडेट आ जाया लेकिन अंत में हमको लगा कि नहीं अब वीडियो जो है बनाना जरूरी है कहीं से आवाज उठना चाहिए हम उठाया या फिर कोई और उठाया बट आवाज अब उठना चाहिए चुकि अब जरूरस से ज़्यादा हो रहा है देखिए आप सभी को पता होगा कि कोरोना भी काफी परिसान किया 2020 में भी 21 में भी किया लेकिन इस चीज में देखा जाया तो सबसे ज़्यादा परिसानी और सबसे ज़्यादा जो है जिस पे दोहरा नीती देखा जाया तो एजिक्येशन के उपर पड़ा है आप सभी को प कि उपर भी संक्रमित होने का खत्रा बढ़ जाता है अब देखें यहां पर क्या विचार है इसके बारे में भी हम बात करेंगे अभी आपको पता होगा कि लगबग सारु तरब जो है अनलॉक का प्रक्रिया सुरू है अब अगर हम बात करते हैं कि जो स्टुडेंट है अब घर में माल लेते हैं कि दस मेंबर है क्या कोई ऐसा फैमली है जिसका एक भी member घर से बाहर ना जाता हो, ऐसा संब़व नहीं है, हर family में कोई न कोई एक member है, जो बाहर जाता है, घर लाता है, जिससे घर चलता है, अब एक member बाहर आ रहा तो एक दम clear है कि घर के बच्चा से मिलेगा ही, बिना मिले संबव नहीं यह किरा सकता है, ठीक है, तो उगरा जो उसके लिए काफी सारा गाइड लेंस बना हुआ लेकिन गाइड लेवल पर कितना फोलो ओता है जा करके देखे किसी भी साधी में कि इसके बच्चा को वहाँ करूना नहीं हो सकता है इसके अलावा अभी बंगाल उगरा में जो रैली चल रहा था उसमें हमाल लेते जुनियर बच्चा का बात नहीं करते हैं, तो जो रैली में काफी सारे बच्चा जो है जाकर के सामिल होते थे, सिनियर स्टुडेंट लोग, क्या उनको वहाँ कोरोना नहीं हो रहा था, उसके अलावा अभी आप मार्केट में चले जाए, तो क्या मार्केट में आपको जाते हैं, हर जगा लगबग अच्छा कासा स्टुडेंट का मातरा दिख रहा है, लेकिन कोरोना कहां होगा, तो सिर्फ स्कूल में होगा, या सिर्फ कोचिंग में होगा, बाकी दूसरे जगा कोरोना नहीं हो सकता है, सरकार के नुसा है, कहा जाता है कि कि किसी भी कंट्री क कर देजी आटमेटिक चोपड हो जाएगा एजुकेशन अच्छा रहा तो आगे जाएगा लेकिन हमारे यहां जो देखा जा रहा हूं चाहे हमारा स्टेट गॉवर्मेंट हो या फिर सेंट्रल गॉवर्मेंट हो एजुकेशन पर किसी का कोई फोकस नहीं है कब भी देखेगा एजुकेशन से कोई जाधा सरकार को टैक्स भी नहीं मिलता है बस एजुकेशन से सरकार को एक चीज़ का जरूर दिक्कत है कि अगर जाधा कोई पढ़ लिख लेता है अपना डिमांड करेगा तो उस सिच्वेशन में सरकार को प्रबलम होगा और आपको पता है कि हमारे होता है कि इसमें क्या-क्या संकर्थ है कि इससे क्या होता है अगला कितना जनरेशन देखते जाएगा तो दूसरे के बारे में कि सूचेंगे कि अभी जितना ज्यादा मतलब पता नहीं कि education को क्या होगा समझ से बाहर है कुरोना जब सुरू हो रहा उससे काफी पहले education को बंद कर दिया जा रहा है और थोड़ा सा situation नॉर्मल भी हो रहा तब इसको पर कोई focus नहीं किया जा रहा है अगर आप उतना education को ले करके मतलब जागरूग रहा थे तो आप क्या करते है वैक्सिनेशन पर फोकस करते है जल्दी वैक्सिन होगर अब लेवल कराते है बहुत सारा country जहां पर वैक्सिन होगर अब लेवल हो चुका है पड़ भी गया और वहां के classes चल भी रहा है लेकिन हमारे यहां ऐसा कुछ बिल्कुल नहीं है क्यों चुकि हमारे यहां एजुकेशन जो सबसे लास्ट पायदान पर आता है यानि यहां एजुकेशन से बिसेश किसी को कुई मतलब नहीं है मीडिया को भी देखा जाया तो मीडिया भी एजुकेशन वाले मुद्धे पर बिल्कुल खामोस रहती है ये क्यों चुकिशन उतना ज़्यदा TRP ओगरा मिलता नहीं है जहां तक बोर्ड एक्जाम के बारे में बात किया जाया अब लेकिन बाकी बोर्ड को देखा जाया तो लगबग आपका CBC हो या फिर State Board हो लगबग जो है सबका एक्जाम कैंसल हो गया cancel हो गया अब बच्चा को भी देखा जाए तो जो बच्चा पढ़ा लिखा था अच्छा मेनद किया था उसको problem है लेकिन जो ज़्यादा नहीं पढ़ा था खुस है उसको अभी पता नहीं चल रहा है उसको तो भी लग रहा है कि चलो भाई body jam pass कर लिए लेकिन इसका बतना होगा यह आगे ही पता चलेगा लेकिन इस पर भी देखा जाया तो हमारे तरफ से बिल्कुल लग रहा है कि अभी जो भी इंटरमेडियेट और तेंत के एक्जाम को कैंसल किया गया इसके पीछे भी राजनीती है क्यों चुकि अगला एक्जाम अगला रिजट जो आन अगर इसके द्रिश्टिकों से सही लगता तो फैसला लेगा नहीं लगता तो नहीं लेगा अगर सरकार को एजुकेशन के प्रती मतलब थोड़ा भी लगाव रहा था तो ऐसा नहीं करता अभी की समय में आप मार्केट में जा करके देखे जहां भी अल्लोग हो चुगा नहीं में करा एक हैर कर सकता है और एक टीचर से कहौन कर सकता है स्कूल में जितना मतलब rule regulation follow होता है उतना हमको नहीं लगता है कि किसी दूसरे जगा होता है अगर school में आप guidelines बढ़ा है आप चेक करिए कि हाँ सही में प्रोपरली जो है कोरोना का guidelines follow हो रहा है या अगर हो रहा है तो उसको प्रोपरली चलने दीजे एक किसान सब को क्यों मतलब घुमा रहा है जहा तक बात किया जया online online हमारे सरकार के लिए बस बहाना बन करा गया मतलब जाकर पूछे सिख्शा मंत्री से या फिर किसी से कि class को क्यों ने open किया जा रहा तो बस एक ही बहाना है यह कोई स्टार्ट ही नहीं हुआ बाकी कंपनी है तो उसका भी सेम सेच्वेशन है अगर हमारे पास 100% स्टुडेंट है पढ़ने के लिए तो पता चला है कि उसमें बाकी के पास कोई सुब्दा नहीं है हम रिचार्ज गरा कर रहा है लेकि नेट सही से चल नहीं है हम क्लास को कैसे प्रॉपरली रन करेंगे और ऑनलाइन में आपको ऐसा भी पता होगा कि जो बच्चा सिनियर है जो मान लेते कि इंटरमीडियेट गरा कर लिया हुआ थोड़ा क्लास खुला था तो उस समय हम लोग क्या किये थे कि खुला था उसके बावजूद जो आ पढ़ाया थे उस चीज को जब बचा से पुछ रहे था तो बच्चा कहिए जब आ रहा था कि सरी कोस्तिन नहीं बनेगा क्यों नहीं बनेगा तो सरी ऑंलाइन पढ़े थे जो आफल से आगे निकलता है और इसमें होता है कि नेट उगरा का सही बिवस्ता होता हर चीज प्रोपरली होता तो कुछ अच्छा हो सकता था बट हमारे यहां ऐसा कुछ है नहीं हमारे नेट सही है और गाउं का जो सिच्विसन से अभी देखेगा तो बिहार का मैक्सिमम भिलेज जो ह फलोड से ग्रसित है लाइट का वहीं प्रोबलम है नेट का वहीं प्रोबलम है और अधिकांसता बच्चा जो है जिसके पास परसनल फोन नहीं है लेकिन गवर्मेंट के पास एक अच्छा का सा बहाना हो गया कि ऑनलाइन पढ़ा ही चल रहा है अगर गवर्मेंट में इतना परसेंट बच्चा जो है, ओनलाइन क्लास सही से पढ़ पाता है, लगबग 90 परसेंट बच्चा जो है, ओनलाइन क्लास सही से समझ नहीं पाता है, और सही से क्लास नहीं कर पाता है, ओनलाइन क्लास का बहुत सारा डिमेरिट भी है, अभी की समय में देखेगा तो आख का प्र पहुत गलत लत भी आ गया मुबाइल पे आ रहा तो पढ़ाई के अलावा बाकी वीडियो पे जादा फोकस कर रहा है चूकि छोटा-छोटा बच्चा है उसको ज़्यादा अभी जनकारी है नहीं कि क्या अच्छा है क्या बूरा है उसको जो अच्छा लगता है जिसमें टाइम एस्पेंट सही से हो पाता है अभी उसी चीज पर ज़्यादा फोकस करता है तो online class का बहुत सरा डिमेरिट भी है online class से भी जितना भी बच्छा online class पढ़ रहा है अगर उसको किसी के सामने face करना पड़े offline तो उस सही से face ही नहीं कर पाएगा एक्जाम देना पड़े offline से एक्जाम नहीं दे पाएगा अगर कोई आदमी मान लेते कि उसका interview के तौर पर कहीं खड़ा कर दिया जहां पर कुछ public खड़ा वहां हो बच्छा बोली नहीं पाएगा चुकि कभी public के बीच में गया ही नहीं है ठीक है तो online का बहुत सारा डिमे लगा होगा यदि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक किजीगा और बुरा लगा होगा तो डिस्लाइक भी जरूर कर देजेगा मिलेंगे अगले वीडियो में थैंक यूश्या